Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे finding rational numbers between two given rational numbers by method one average method. तो इस मेथड से कैसे हम फाइंड करेंगे दो गिवन rational numbers के बीच में एक rational number. तो इस मेथड से हम वन, टू या थ्री rational numbers बहुत ही इजीली फाइंड कर लेंगे। लेकिन यदि आपको थ्री से मोर, मतलब कि four, five, six, ten, twenty यदि आपको rational numbers निकालने होंगे दो rational number के बीच में, तो ये मेथड टफ हो जाएगा, मतलब कि डिफिकल्ट हो जाएगा, मतलब डिफिकल्ट नहीं हो, एक्चुअली लेंदी हो जाएगा। तो ये मेथड इजी है बट लेंदी है, मतलब कि आपको क्या करना है कि एक स्टेप में एक ही rational number मिल पाएगा इस मेथड से, मतलब कि एक बार में एक ही rational number मिलेगा। दैट इज, इसलिए इसका नाम है एवरेज मेथड। मतलब कि दो गिवन rational numbers का एवरेज निकाल करके हम फाइंड करेंगे एक rational number. तो कैसे फाइंड करेंगे उसी बात को समझेंगे यहाँ पर डिटेल में, चलिए समझते हैं। तो मान लीजिए कि आपके पास दो rational numbers हैं, एक है x और एक है y, और ये इस तरीके से हैं कि x जो है वो लेस है y से, मतलब x जो है छोटा है y से। तो यदि x छोटा है y से तो हम इसको यदि रिप्रेजेंट करेंगे नंबर लाइन पर x और y को, तो मिलेगा यहाँ पर x, तो यहाँ मिलेगा y, क्योंकि x छोटा है y से तो इसलिए लेफ्ट में हमने रिप्रेजेंट किया है। अब एवरेज मेथड ये कहता है कि यदि x y दोनों यदि ऐड कर दें, दोनों को ऐड कर दें, मतलब कि x प्लस वाई कर दें और दोनों को ऐड करने के बाद टू से डिवाइड कर दें, मतलब कि x और y को ऐड करके यदि टू से डिवाइड करेंगे तो ठीक इसके बीचों बीच वाला नंबर मिल जाएगा, मतलब x और y के जस्ट बीचों बीच वाला। तो हमने, हम लोग एक rational number तो फाइंड कर ही लेंगे, राइट। मतलब ये जो नंबर होगा, ये जो पॉइंट जो रिप्रेजेंट कर रहा है, ये होगा x plus y upon two, और ये जो नंबर होगा x और y के एग्जैक्टली बीच में होगा। तो इसका मतलब कि x plus y upon two करने पर हमें मिल जाएगा एक rational number, और ये जो x plus y upon two है इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं one upon two of x plus y, ठीक है, x plus y upon two को क्या लिख सकते हैं, one upon two in bracket x plus y. अब चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं और एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि कैसे हम निकालेंगे वन, टू या three rational numbers between two given rational numbers. तो इसको कर देते हैं इरेज, और हमारा है पहला एग्जाम्पल फर्स्ट वन, हमें निकालना है one upon three and one upon two के बीच में एक rational number. कैसे फाइंड करेंगे वन अपन थ्री और वन अपन टू के बीच में? तो पहले हम इसको रिप्रेजेंट कर लेते हैं क्योंकि आपको दिखता रहे कि एक्चुअली क्या हो रहा है। तो यहाँ पर हमारा है वन बाई थ्री और यहाँ पर ले लेते हैं वन अपन टू, ठीक है। वन बाई थ्री क्या है, छोटा नंबर है वन बाई टू से, इसलिए हमने लेफ्ट में रिप्रेजेंट किया है। अब इनका, इनके बीच में जो है एक rational number फाइंड करना है, एक, तो हम लगाएँगे एवरेज मेथड, और इस मेथड से क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर दीजिए और टू से डिवाइड कर दीजिए, मतलब कि हाफ निकाल लीजिए इन दोनों के सम का। तो one rational number One rational number between one by three and one by two is given by क्या होगा? हम कर देंगे हाफ़ किसका? X plus y. X क्या है? वन बाई थ्री है और y क्या है? वन बाई टू है। तो हमारा हो जाएगा one upon two of one x की वैल्यू क्या है? वन अपन थ्री। दोनों को ऐड करिए बस, वन अपन टू। इन दोनों को ऐड करने के बाद वन अपन टू कर देना है। वन अपन टू का मतलब क्या हुआ? इसको डिवाइड किया गया है टू से। तो यहाँ पर यदि हम करते हैं तो वन अपन टू ऐसे रखिए और यहाँ पे एलसीएम निकाल लीजिए। थ्री और टू का एलसीएम होगा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, यहाँ टू हो जाएगा, प्लस थ्री से डिवाइड करेंगे टू थ्री मिलेगा और यहाँ हो जाएगा थ्री। तो फाइनली मिल जाएगा हमें, ऊपर मिल जाएगा फाइव अपान सिक्स टू जा ट्वेल्व। तो फाइव अपान ट्वेल्व हो गया हमारा वह Rational number जो वन बाई थ्री और वन बाई टू के एग्जैक्टली बीच में लाई करेगा, मतलब यहाँ पर एकदम एग्जैक्ट बीच में लाई करेगा, ये समझ लीजिए। क्योंकि एवरेज मेथड क्या करता है, एवरेज जब निकालते हैं दो नंबर्स के, दो नंबर्स का, तो एग्जैक्टली वो बीच में निकलता है कोई नंबर। तो फाइव बाई ट्वेल्व क्या है, यहाँ पर है। यदि आपको दो Rational number निकालने हो तो क्या करेंगे, चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं, इसको मिटा देते हैं। तो जैसे कि हमें फाइंड करना है, मान लीजिए सेकेंड क्वेश्चन आपका है, आपको मान लीजिए कि अब एक ही एक और निकाल लेते हैं, जैसे two by three and minus three upon four, इनके बीच में निकालना है आपको दो Rational numbers, let suppose. तो हम क्या करेंगे, इनको रिप्रेजेंट कर लेते हैं पहले। तो देखिए टू बाई थ्री और माइनस थ्री बाई फोर, तो माइनस थ्री बाई फोर यहाँ रहेगा, minus three upon four negative में, और टू बाई थ्री रहेगा पॉजिटिव है तो ये बड़ा है तो टू बाई थ्री को आगे लिखेंगे। तो ये ऐसे हो गया। हमें निकालना है दो Rational numbers, क्या करेंगे, इनका एवरेज पहले निकाल लेंगे। इनका एवरेज निकालेंगे तो हमें निकलेगा इसके, इनके बीचों बीच का नंबर एक, ये तो हमारा एक निकल जाएगा इन दोनों का सम करके टू से डिवाइड करने पर, मतलब minus three by four plus कर देंगे टू बाई थ्री और इन दोनों का कर देंगे half, means one by two से मल्टीप्लाई कर देंगे। इन दोनों का हाफ करने का मतलब क्या होता है कि वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पर एक रेशनल मिल जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पर निकाल लीजिए एलसीएम, फोर थ्री मिल जाएगा ट्वेल्व मिल जाएगा, और फोर थ्री ट्वेल्व, थ्री थ्री नाइन माइनस नाइन हो जाएगा, और प्लस थ्री फोर ट्वेल्व हो जाएगा, फोर टू एट हो जाएगा यहाँ पर, और ये आपको मिल जाएगा one upon two multiplied by यहाँ पर हो जाएगा माइनस नाइन प्लस एट मिल जाएगा minus one, minus one upon ये हो जाएगा ट्वेल्व, मल्टीप्लाई कर दीजिए मिल जाएगा आपको minus one upon twenty four. Means ये जो नंबर है, ये जो पॉइंट है, जो ये पॉइंट बता रहा है, ये एक्चुअली है minus one upon twenty four. Means एक Rational number हमने फाइंड कर लिया और ये ये है minus one upon twenty four. आपको एक और फाइंड करना है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो आपने फाइंड किया है, मतलब कि minus one upon twenty four जो फाइंड किया है, और इन दोनों में से कोई एक और ले लीजिए, मतलब कि यदि आप ये ले लें और ये ले लें, तो इन दोनों को सम करके यदि हम डिवाइड करेंगे टू से, तो इन दोनों के बीच के नंबर, नंबर मिल जाएगा। मतलब इन दोनों के बीच का जो नंबर है ये वाला, ये मिल जाएगा। और ये नंबर भी तो माइनस थ्री बाई फोर और टू बाई थ्री के बीच में रहेगा, तो आपको ये मिल जाएगा। या फिर आप कर सकते हैं क्या, आप इसको ले सकते हैं minus one by twenty four और टू बाई थ्री को ले सकते हैं और इन दोनों को ऐड करने के बाद ये नंबर मिल जाएगा, ये वाला पॉइंट। तो ऐसे ही करके आप जितना चाहें उतना निकाल सकते हैं, बस दो दो को लेकर के क्या करना है, डिवाइड करना है टू से। तो चलिए एक और फाइंड कर लेते हैं। तो पहले एक ले लेते हैं माइनस थ्री बाई फोर और इसमें ऐड कर लेंगे minus one upon twenty four, minus one upon twenty four, और दोनों को ऐड करने के बाद हम डिवाइड करेंगे वन बाई टू से, तो मिल जाएगा हमें नेक्स्ट वाला, ये पॉइंट मिल जाएगा ये वाला। तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन बाई टू, यहाँ ट्वेंटी फोर हो जाएगा एलसीएम और फोर से डिवाइड करेंगे मिलेगा सिक्स और सिक्स थ्री एटीन हो जाएगा माइनस एटीन और ये हो जाएगा प्लस और ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे वन मिलेगा, माइनस वन हो जाएगा यहाँ पर, तो ये हो जाएगा माइनस वन। सॉल्व करेंगे तो मिलेगा हमें one upon two multiplied by minus eighteen और माइनस वन हो जाएगा यहाँ पे, तो माइनस नाइनटीन अपान ये मिल जाएगा ट्वेंटी फोर, मीन्स मिल जाएगा minus nineteen upon twenty four to जा फोर्टी एट होता है, means minus nineteen upon fourteen क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus nineteen upon forty eight, ये वाला पॉइंट हो जाएगा। तो हमने दो फाइंड कर लिया है, ये और ये, और ये दोनों किसके बीच में है, इसके और इसके बीच में है, मतलब कि माइनस थ्री बाई फोर और टू बाई थ्री के बीच में दो Rational number हम फाइंड कर लिया। तो ये एक तरीका है। अब यहाँ पर मान लीजिए थ्री Rational number फाइंड करना हो तो कैसे निकालेंगे, तो ऐसे ही करेंगे, लेकिन थोड़ा सा एग्जाम्पल के रूप में हम देख लेते हैं। तो हम ले लेते हैं R S Aggarwal का तीसरा एग्जाम्पल, तो आपके पेज नंबर सिक्स में मिल जाएगा। और ये हमने लेते हैं माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में थ्री Rational number फाइंड करना है, ठीक है। तो third example minus two and minus three के बीच में निकालना है आपको थ्री Rational numbers. तो पहले हम नंबर लाइन खींच लेते हैं ताकि आपको दिखता रहे कि यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, ठीक है। तो माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में निकालना है, तो माइनस टू आप रिप्रेजेंट कर लीजिए यहाँ पर माइनस थ्री हो जाएगा, क्योंकि माइनस थ्री छोटा है माइनस टू से, ठीक है। तो माइनस थ्री को पहले लिख देंगे और माइनस टू को बाद में। अब यहाँ पर हमें पहले निकालना होगा इसके बीच वाला पॉइंट, एक पॉइंट पहले निकालेंगे, क्योंकि ये मेथड जो है ऐसे ही वर्क करता है, आप एक ही बार में सब कुछ नहीं निकाल सकते, सबको नहीं निकाल सकते। तो इसीलिए यहाँ पर हम तीनों को नहीं निकाल सकते एक बार में, तो हमें बारी बारी से निकालना पड़ेगा। तो पहले पहले हम एक निकालेंगे इन दोनों के बीच का, मतलब माइनस थ्री और माइनस टू के बीच का निकाल लेंगे पहले। और ये निकालने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों का एवरेज निकालेंगे, मीन्स इन दोनों को ऐड कर देंगे, माइनस थ्री में ऐड करिए माइनस टू और टू से डिवाइड कर दीजिए, मतलब ये मिलेगा आपको माइनस थ्री और माइनस टू हो जाएगा तो माइनस फाइव हो जाएगा, और minus five upon two, means ये जो पॉइंट है वो मिल जाएगा माइनस फाइव अपन टू। तो हमें मिल गया एक Rational number. अब हमें दो और फाइंड करना है, तो क्या करेंगे, देखिए माइनस थ्री और माइनस फाइव बाई टू को यदि ऐड करके और डिवाइड करेंगे टू से तो ये वाला पॉइंट मिल जाएगा, मतलब कि माइनस थ्री और माइनस फाइव बाई टू के बीच में।
तो चलिए दूसरा फाइंड कर लेते हैं तो मिलेगा आपको माइनस थ्री में ऐड करना पड़ेगा माइनस फाइव अपान टू और इसको डिवाइड करना पड़ेगा टू से। यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो मिलेगा आपको टू थ्री जा सिक्स मतलब कि minus six plus minus five और अपान टू अपान टू रहेगा और इस पूरे को हम मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पर वन अपान टू से। मतलब ये जो टू है ना, उसको मैं लिख दिया हूँ वन अपान टू। तो यहाँ पर आ जाएगा कितना? माइनस सिक्स और माइनस फाइव कितना हो जाएगा? माइनस इलेवन हो जाएगा। माइनस इलेवन अपान ये फोर हो जाएगा, क्योंकि टू टू जब फोर नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ऊपर तो वन ही है। तो मतलब माइनस इलेवन अपान फोर आ जाएगा। तो ये जो पॉइंट है, वो है आपका माइनस इलेवन अपान फोर। तो हमने निकाल लिया दूसरा rational number between minus three and minus two. अब निकालना है एक और, है ना? तो क्या करना पड़ेगा? देखिए माइनस फाइव बाई टू ले लीजिए और ये माइनस टू ले लीजिए। इन दोनों का यदि एवरेज निकालेंगे तो इनके बीच का एक नंबर मिल जाएगा ये, और ये भी नंबर क्या हो जाएगा? माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में एक नंबर होगा। तो इनको क्या करेंगे? Minus five by sorry minus five by two को ऐड कर देंगे माइनस टू में और इनको डिवाइड कर देंगे इन दोनों का सम वन बाई टू से। तो this is the third rational number जब निकाल रहे हैं माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में। तो यहाँ पर हो जाएगा वन अपॉइंट टू और यहाँ पे यदि सॉल्व करेंगे तो देखिएगा मिलेगा minus five plus two two जब फोर हो जाएगा यहाँ पर तो माइनस फोर मिल जाएगा और होल अपॉन टू हो जाएगा। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे। अब वन अपन यहाँ टू मैंने कर लिया टू और वन का एलसीएम और सॉल्व करेंगे तो आपको इतना मिल जाएगा। ठीक है, आप सॉल्व कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो वन बाई टू हो जाएगा यहाँ पर और यहाँ पर हो जाएगा माइनस फाइव और माइनस फोर हो जाएगा तो minus five minus four means minus nine minus nine upon two multiply कर देंगे तो मिलेगा हमें माइनस नाइन अपन और टू टू जब फोर मीन्स मिल जाएगा माइनस नाइन अपन फोर। तो ये जो पॉइंट है वो मिलेगा, यहाँ पर थोड़ा सा हम इरेज कर लेते हैं ताकि यहाँ साफ हो जाए। ओके, तो हमें मिल जाएगा minus nine upon four, minus nine upon four. तो हमने मिल गया, ये मिल गया हमारा एक और Rational number और ये था दूसरा, ये तो पहला वाला था, ये दूसरा, ये दूसरा वाला ये था और तीसरा आपका है nine minus nine upon four. तो हमने फाइंड कर लिया है, देखिए ये थ्री और माइनस टू के बीच में, थ्री और माइनस टू के बीच में, जैसे कलर हम चेंज कर लें तो आपको दिखेगा सही से। तो यहाँ पर देखिए माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में हमने फाइंड किया है थ्री Rational numbers और वो है आपके ये वाले, मतलब कि minus eleven upon four, minus five upon two and minus nine upon four. तो ये मतलब इजी मेथड है, बहुत सिंपल है, क्योंकि आप केवल दो नंबर्स को डिवाइड करके और टू से दो नंबर को ऐड करके और टू से डिवाइड कर देते हैं तो आपको मिल जाता है एक Rational number उन दोनों के बीच में। तो इससे आप मतलब चाहें जितना निकाल सकते हैं, लेकिन यदि आपको मोर देन थ्री निकालना हो तो कई बार ऐसे ऐड करना पड़ेगा और टू से डिवाइड करना पड़ेगा और ये करते रह जाएंगे आप, काफ़ी लेंदी मेथड है। इसीलिए ये मेथड जो है केवल थ्री Rational number यदि फाइंड करना हो तो उसके लिए बेटर है या फिर ईजी है आप कर सकते हैं, और एग्जाम में आप इसकी हेल्प से आसानी से फाइंड कर सकते हैं। लेकिन आपको मोर देन मान लीजिए ट्वेंटी निकालना हो या फिर मोर देन टेन निकालना हो तो ये मेथड से आप निकालते रहेंगे मतलब एक घंटे लग जाएँगे आप यदि फिफ्टी निकालना हो तो है कि नहीं? हाँ दो घंटे लग सकते हैं यदि आपको हंड्रेड निकालना हो तो। लेकिन एक मेथड है, जो मेथड नंबर टू है, जिसके मेथड से आप बहुत आसानी से हंड्रेड निकालने हो Rational Numbers या फिर टू हंड्रेड निकालने हो या ट्वेंटी निकालने हो, थर्टी निकालने हो, फोर्टी निकालने हो, कितने भी निकालने हो आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो मेथड नंबर टू जरूर देखिएगा, आपको लिंक मिल जाएगा ऊपर यहाँ पर आई बटन पे, या आप इस पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा तो वहां पे क्लिक करके आप देख सकते हैं method number two. Thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा मेथड नंबर वन समझ में आ गया तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। बाय।